नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व Economics के सेकेंड टर्म के Model Paper Set 4 का पार्ट टू को देखेंगे प्यारे बच्चों। पार्ट वन में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के चौदह तक के सॉल्यूशन को देखा था और आज हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह से लेकर के उन्नीस तक के सॉल्यूशन को देखेंगे। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग वहां से उसे जाकर के देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको जानकारी दे देना चाहूंगा प्यारे बच्चों, हिस्ट्री का आपका चार सेट पूरा हो चुका है, जियोग्राफी का भी आपका चार सेट पूरा हो चुका है और हिंदी कोर का दो सेट पूरा हो चुका है और अभी आपका Economics का भी चार सेट पूरा हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो इनमें से कोई भी सब्जेक्ट अगर आपका है तो सभी प्ले, सभी का प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग उसे वहां से जाकर के देख सकते हैं। और बाकी बात इसी तरह से आपका पूरे पांचों सेट का सोल्यूशन प्रोवाइड करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, डेली प्रैक्टिस लाइव सेशन होगा, उसमें डेली क्वेश्चन को हम लोग प्रैक्टिस करेंगे प्यारे बच्चों, ताकि आप एग्जाम में बेहतर कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों को।
तो बच्चों, पढ़ाई में Doubts आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है Doubtnut App। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से बारहवीं, IIT-JEE या NEET का हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं, IIT-JEE और NEET के बच्चों के लिए Online Classes, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक 1। तो आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करो, अपने सभी Doubts भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
पंद्रह नंबर का प्रश्न है प्यारे बच्चों, निम्नलिखित को परिभाषित करें। तो पहले किसको परिभाषित करना है, माल सूची को। तो देखिए, माल सूची एक लेखांकन शब्द को कहते हैं जो माल की संदर्भितता करता है, जो बिक्री के लिए तैयार किए जाने वाले विभिन्न चरणों में बनाए जाते हैं। जैसे कि पहला हो गया तैयार माल जो बिकने के लिए उपलब्ध हो। दूसरा क्या है प्यारे बच्चों, कार्य में प्रगति जो बनाने के लिए बनाने की प्रक्रिया में हो। तीसरा क्या है, कच्चे माल जो तैयार माल का उत्पादन करने के लिए उपयोग में लाए जाने वाला माल है प्यारे बच्चों, तो इसको कहते हैं माल सूची। देखिए प्यारे बच्चों, माल सूची आमतौर पर सबसे बड़ी वर्तमान संपत्ति होती है जिसे अगले वर्ष के भीतर बेचने की उम्मीद की जाती है, जो माल एक कंपनी के पास होता है। मतलब जो कंपनी माल बनाते हैं प्यारे बच्चों, उसे अगले वर्ष बेचने की एक तरह से की उम्मीद होती है, ठीक ना, इसी को कहते हैं। देखिए उसके बाद बी में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ब्याज। ब्याज को आपको यहाँ पे परिभाषित करना है। तो देखिए ब्याज किसको कहते हैं, पूंजी के प्रयोग के बदले पूंजीपतियों को दिए गए भुगतान को क्या क्या कहते हैं, ब्याज कहते हैं। मान के चलिए कोई आपको पूंजी दिया तो उसके बदले में उसको तो कुछ फायदा दीजिएगा ना, तो क्या फायदा दीजिएगा, ब्याज दीजिएगा, तो उसी को क्या कहते हैं, ब्याज कहते हैं। अब तो इसे आप दूसरे वर्ड में यहाँ पे देखिए किन्स के अनुसार आप लोग लिख सकते हैं। देखिए किन्स के अनुसार ब्याज वह कीमत है जो कि धन की नगद रूप में रखने के लिए इच्छा तथा प्राप्त नकदी की मात्रा को समानता स्थापित करता है। किसी निश्चित अवधि के लिए तरलता के त्याग पर पुरस्कार ही ब्याज है। मतलब हम कुछ तरलता आपको कुछ कैश दे रहे प्यारे बच्चों, कुछ निश्चित अवधि के लिए, कुछ समय के लिए, तो उस पर हमें कुछ तो आप दीजिएगा ना पुरस्कार के रूप में, तो उसी को क्या कहेंगे, ब्याज कहेंगे, ठीक ना। उसके बाद है क्या तीसरा में, निवल निवेश। देखिए प्यारे बच्चों, निवल निवेश किसी अवधि विशेष में पूंजी निर्माण पर हुए कुल व्यय से वर्तमान पूंजी में घिसावट एवं प्रतिस्थापन की राशि को घटाने के बाद जो शेष रहता है उसे क्या कहेंगे, निवल निवेश कहेंगे। फिर से समझिए, पूंजी निर्माण में हुए कुल व्यय, जो पूंजी निर्माण में जैसे मशीन में आपका हो गया प्यारे बच्चों, भूमि में हो गया, जो कुल खर्च होता है उनमें से क्या करेंगे, घिसावट और प्रतिस्थापन की राशि को घटाने पर जो निकलेगा प्यारे बच्चों उसी को क्या कहेंगे, निवल निवेश कहेंगे, ठीक ना। पहली बात समझिए, निवेश में हम लोग क्या करेंगे, पूंजी और पूंजी की घिसावट और प्रतिस्थापन की राशि को घटा देंगे, उसे क्या कहेंगे, निवल निवेश कहेंगे। उसके बाद देखिए सोलह नंबर का प्रश्न प्यारे बच्चों, ये प्रश्न भी भी आई है, ये बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। देखिए राष्ट्रीय आय से आपके प्रश्न आ रहे हैं। सेट वन में था आपका उत्पाद विधि से राष्ट्रीय आय की मापन की किस प्रकार से हम लोग मापते हैं उसके बारे में वर्णन करना था। यहाँ पे है राष्ट्रीय आय की व्यय विधि से, ठीक ना, व्यय विधि से यहाँ पे आपको बताना है। तो देखिए प्यारे बच्चों, उत्पाद विधि या मूल्य वृद्धि विधि से उत्पादन स्तर पर राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। उत्पादन स्तर पर किसी देश की राष्ट्रीय आय घरेलू सीमा में उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं की मूल्य और विदेशों से प्राप्त निवल साधन आय का योग होता है। देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे राष्ट्रीय आय क्या, सकल घरेलू उत्पादित अंतिम वस्तुओं, मतलब जीडीपी जो अंतिम वस्तुओं वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य और विदेशों से प्राप्त निवल साधन आय का योग होता है प्यारे बच्चों, ठीक ना। और देखिए इस विधि में निम्नलिखित चरण होते हैं। पहला चरण क्या है, अर्थव्यवस्था के सभी उत्पादक उपक्रमों को उनकी गतिविधियों के अनुरूप तीन वर्गों में विभाजित की जाती है। तो प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। तो पहले हम लोग देखते हैं प्राथमिक क्षेत्र को। इस क्षेत्र में वे उत्पादक इकाइयां आती है जो मुख्यतः प्राकृतिक संसाधन का विदोहन और प्रसंस्करण के, के कार्य करती है। इनमें कृषि, वानिकी, मत्स्य पालन, खनन आदि उत्प्रेरक गतिविधियां सम्मिलित होती है। उसके बाद है द्वितीय क्षेत्र। इस क्षेत्र के उन उत्पादन इकाइयों को शामिल किया जाता है जो आघातों को निर्गत निर्गत में परिवर्तित करता है। उदाहरण के लिए लकड़ी, कुर्सी के रूप में परिवर्तित किया जाता है। इनमें विनिर्माण, निर्माण, विद्युत, गैस एवं जल आपूर्ति जैसे उपक्षेत्र आते हैं। देखिए पहला क्षेत्र आपका कृषि से जुड़ा रहता है प्यारे बच्चों। जो कृषि से वस्तुओं को प्राप्त होता है उसका विनिर्माण किसमें किया जाता है प्यारे बच्चों, द्वितीय क्षेत्र में। मतलब इसमें उत्पादन किया जाता है, फैक्ट्री उक्ट्री इसमें आ जाता है निर्माण के वस्तु, ठीक ना। उसके बाद तृतीय क्षेत्र है। तृतीय क्षेत्र में छठवां क्षेत्र आ जाता है। तो जो वस्तु दूसरे क्षेत्र में, द्वितीय क्षेत्र में बनाए उसको किसमें बेचा जाता है, तृतीय क्षेत्र में बेचा जाता है। देखिए तृतीय क्षेत्र यहाँ पे इस क्षेत्र की उत्पादक इकाइयों में सभी प्रकार की सेवाओं का उत्पादन होता है, मतलब इसमें सभी प्रकार की, हर एक प्रकार की सेवाओं का उत्पादन होता है, जैसे व्यापार, वाणिज्य, बैंकिंग, परिवहन आदि। इसे सेवा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो ये प्रश्न बनता है प्यारे बच्चों, कौन से क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है? तो तृतीय क्षेत्र को, ठीक ना। परिवहन, संचार, बैंकिंग आदि सेवा इन सभी क्षेत्र के घटक हैं। अब दूसरा देखिए, अर्थव्यवस्था की प्रत्येक उत्पादक इकाई में सकल उत्पादन का मूल्य की गणना उसके उत्पादन की इकाइयों को कीमत की गुना करके ज्ञात किया जाता है। इस, इसे सकल उत्पादन के मूल्य से मध्यवर्ती वस्तु मूल्य ह्रास और निवल अप्रत्यक्ष करों की राशियों को घटाकर हमें उन उत्पादक इकाइयों द्वारा की गई साधन यानी कि फैक्टर साधन लागत यानी कि फैक्टर कॉस्ट पर निवल, निवल मूल्य वृद्धि का अनुपात प्राप्त करते हैं। इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों, जो वस्तु का उत्पादन किए, मान के चलते कोई भी वस्तु को हम लोगों ने चार चार पीस, चार इकाई, इकाई का मतलब हो गया संख्या, ठीक ना, उत्पादक की संख्या को सकल उत्पादन की मूल्य मतलब जो उस पर दाम लगा, मान के चलते हैं हम लोग कोई वस्तु चार पीस उत्पादन किए, ठीक ना, चार पीस कलम उत्पादन किए और दो रुपया कलम का दाम है, तो क्या हो गया, दस रुपया हो गया। इसमें क्या करेंगे, मध्यवर्ती उपभोग को घटा देंगे, मूल्य ह्रास को घटा देंगे और निवल अप्रत्यक्ष करों को भी हम लोग यहाँ पे घटा देंगे, ठीक ना। इकाइयों द्वारा साधन लागत पर निवल मूल्य वृद्धि को अनुमान प्राप्त होता है, यही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए शुद्ध मूल्य वृद्धि बराबर क्या हो गया, उत्पादन का मूल्य माइनस मध्यवर्ती उपभोग माइनस मूल्य ह्रास माइनस शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, वही जो मैंने आपको पहले बताया यही यहाँ पे लिखा हुआ है। या देखिए इसको इस तरह से कह सकते हैं, शुद्ध मूल्य वृद्धि बराबर प्राथमिक क्षेत्र द्वारा मूल्य वृद्धि प्लस द्वितीय क्षेत्र द्वारा मूल्य वृद्धि प्लस तृतीय क्षेत्र द्वारा मूल्य वृद्धि। मतलब प्राथमिक क्षेत्र में चार रुपया था प्यारे बच्चों, उसके बाद इसको पांच रुपया कर दिए, द्वितीय क्षेत्र में क्या हो गया, पांच रुपया हो गया, ठीक ना। तो यहाँ पे पांच कितना मूल्य का वृद्धि कर रहे हैं, एक रुपया। तो द्वितीय क्षेत्र में जो मूल्य वृद्धि किए, उसके बाद देखिए, उसके बाद इसमें फिर उसके बाद यहाँ पे क्या हो गया, तृतीय क्षेत्र में सात रुपया हो गया, तो कितना बढ़ोतरी कर रहे हैं, दो रुपये का बढ़ कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, तो चार प्लस एक प्लस दो ये हो जाएगा आपकी शुद्ध मूल्य वृद्धि। एक बार और समझिए आप लोग, देखिए प्राथमिक क्षेत्र में जो दाम रहेगा, प्राथमिक क्षेत्र में मान के चलते कोई भी कृषि का कार्य किया वहां पे उसका दाम कितना पड़ा, चार रुपया, पांच रुपया पड़ गया, ठीक ना, कितना पड़ा, पांच रुपया पड़ गया, मान लेते पांच रुपया पड़ गया, ठीक है। तो इसमें अब इस, इसका दाम बढ़ा के इसको हम लोग क्या किए, विनिर्माण के लिए द्वितीय क्षेत्र में भेजे, तो वहां विनिर्माण करके कितना हो गया, सात रुपया हो गया प्यारे बच्चों, कितना हो गया विनिर्माण में, द्वितीय क्षेत्र में सात रुपया हो गया। और यह तृतीय क्षेत्र में बेचने के लिए दुकानदार को दिया गया, तो वहां पे दाम हो गया इसका दस रुपया। तो देखिए यहाँ पे द्वितीय क्षेत्र में कितनी कितनी मूल्य वृद्धि हुई, यहाँ पे देखिए दो, सा, पांच से सात हो रहा है, तो दो रुपये की मूल्य वृद्धि हुई, तो यहाँ पे दो हो जाएगा, पांच प्लस दो। और फिर देखिए तृतीय द्वितीय क्षेत्र से तृतीय क्षेत्र में कितना का मूल्य वृद्धि हुआ, तीन रुपए का। तो यहाँ पे देखिए प्यारे बच्चों दो और प्लस दो और दो प्लस तीन कितना हो गया, पांच और पांच दस रुपया, तो शुद्ध मूल्य वृद्धि कितना हो गया, दस रुपया हो गया प्यारे बच्चों। क्लियर है? यही आगे यहाँ पे देखिए लिखा गया है, एक क्षेत्र को सभी उत्पादक इकाइयों द्वारा की गई निवल मूल्य वृद्धि का योगफल उस क्षेत्र के द्वारा साधन लागत पर निवल मूल्य वृद्धि का अनुमान प्रदान करता है। अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों में इस प्रकार के अनुमानों का योग साधन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद के बराबर होता है। साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद के बराबर होता है, यानी फैक्टर कॉस्ट पर जीएनपी के बराबर होता है। वही यहाँ पे लिखा गया प्यारे बच्चों, देख सकते हैं जीएनपी बराबर प्रा, प्राथमिक क्षेत्र में उत्पादन माइनस प्राथमिक क्षेत्र में मध्य वर्गों के उपभोग, द्वितीय क्षेत्र में उत्पादन, द्वितीय क्षेत्र में मध्यवर्ती उपभोग और तृतीय क्षेत्र में उत्पादन, तृतीय क्षेत्र में मध्यवर्ती उपभोग। वही यहाँ पे जीएनपी बराबर लिखा हुआ है। अब तीसरा प्रोसेस देखिए प्यारे बच्चों क्या होता है। साधन लागत पर निवल घरेलू उत्पाद में विदेशी से निवल साधन आय जोड़कर हमें साधन लागत या निवल राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है। तो देखिए राष्ट्रीय आय बराबर क्या हो गया, साधन लागत पर, यही यहाँ पे, यही यहाँ पे जो लिखा हुआ है नीचे फार्मूला में लिखा हुआ है, ठीक ना। तो साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद, ठीक ना, प्लस विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय, जो विदेशों से प्राप्त होगा प्यारे बच्चों, शुद्ध का मतलब क्या हुआ, यहाँ जो कमाया उसको भेज देंगे और जो हम लोग वहां से कमाए उसको घटा लेंगे। मतलब यहाँ हम कोई कोई व्यक्ति सौ रुपया कमाया और हम लोग क्या करेंगे, वहां एक सौ दस रुपया कमाए, तो एक सौ दस रुपया में क्या करेंगे प्यारे बच्चों, एक सौ दस रुपया में एक सौ घटा देंगे, तो शुद्ध क्या हो गया, शुद्ध विदेशी आय कितना हो गया, दस रुपया हो गया, तो दस रुपया को जोड़ देंगे, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए यदि विदेशों से प्राप्त निवल साधन आय ऋणात्मक हो तो साधन लागत पर निवल घरेलू उत्पाद साधन लागत पर राष्ट्रीय उत्पाद से अधिक होगी, और यदि धनात्मक तो, तो राष्ट्रीय उत्पादक राष्ट्रीय उत्पाद घरेलू उत्पाद से अधिक होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है निवल साधन आय यदि ऋणात्मक हुआ तो साधन लागत पर निवल घरेलू उत्पाद क्या हो जाएगी, पर राष्ट्रीय आय से अधिक होगी। जब ऋणात्मक हुआ तब राष्ट्रीय उत्पाद से अधिक होगा, यदि धनात्मक हुआ तो राष्ट्रीय उत्पाद से क्या होगी, राष्ट्रीय उत्पाद घरेलू उत्पाद से क्या होगी, अधिक होगी, ठीक है, वही लिखा हुआ है। देखिए उत्पाद विधि से अब यहाँ पे आपको क्या क्या सावधानियां बरतनी उसको नहीं दिया गया है, लेकिन आपका एग्जाम में क्या क्या सावधानियां बरतनी है उत्पाद राष्ट्रीय आय को उत्पाद विधि से गणना करने में, उसके बारे में आपको जानना चाहिए और ये आपका एग्जाम में आ सकता है, ठीक ना। तो देखिए प्यारे बच्चों, सब उपभोग के लिए उत्पादित क्या उत्पादन उत्पादन का जो अंश उत्पादक स्वयं उपभोग कर लेता है जिसका मूल्यांकन हो सकता है वह वह भी चालू वर्ष के उत्पादन का हिस्सा है, उसे उत्पादन में शामिल करना चाहिए। मतलब जो स्वयं खर्च कर रहे हैं, खा रहे हैं कुछ उत्पादन करके, उसको भी आपको शामिल करना पड़ेगा, ठीक ना। मान के चलते अपने अपने उत्पादन किए प्यारे बच्चों और खुद खा लिए तो नहीं गिनेगा, गिनना पड़ेगा, यहाँ पे इसमें ध्यान देना है।
दलालों को पुरानी चीजों की खरीदी बिक्री पर दिया गया कमीशन राष्ट्रीय आय में शामिल किया जाना चाहिए क्योंकि उनको सेवा के बदले चालू वर्ष में भुगतान किया जा रहा है। बिचौलियों मान के चलते हैं हम आपको ए, एगो बकरी लेने वाले, एगो यहाँ पे व्यापारी है, ठीक ना, व्यापारी है, ठीक, ये व्यापारी है, यहाँ पे आप इसको दिए पांच रुपया में, और पांच रुपया में आपको बोलो कि हम यहाँ पे चावल है, ठीक ना, चावल, और यहाँ पे लेने वाला आदमी है, ये बेचने वाला है, और ये बिचौलिया है, दलाली। तो ये पांच रुपया में बेचा, पांच रुपया में आप क्या किए, अब इसको खरीद दिए, खरवा दिया पांच रुपये, तो कुछ तो इसको भी देना पड़ेगा एक दो रुपया, तो उसको भी गिनना पड़ेगा, ठीक ना। दलाली नहीं कहते, दलाली करता है। पुरानी वस्तुओं की बिक्री के इस्तेमाल पर आई पुरानी चीजों की बिक्री राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जा, किया जाना चाहिए। तो इस सभी के लिए सावधानियां होती है प्यारे बच्चों। राष्ट्रीय आय में आपको पुरानी वस्तुओं की चीजों की बिक्री पर शामिल नहीं करना है, ठीक ना, क्योंकि वे पूर्व के वर्ष में उत्पादन में जोड़ी जा चुकी है। मध्यवर्ती वस्तुओं के मूल्यांकन को नहीं जोड़ना चाहिए क्योंकि इसे दोहरी गणना हो सकती है। मतलब मध्यवर्ती वस्तुओं का एक बार हम लोग उत्पादन के द्वितीय क्षेत्रों में मध्यवर्ती वस्तु एक बार लास्ट में फिर उसका उत्पादन हुआ, तो एक बार यहाँ भी जोड़ेंगे यहाँ भी, तो, तो गड़बड़ा जाएगा ना, एक ही बार जोड़ना है। उसके बाद देखिए, गृहिणियों को सेवा को शामिल नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि उनका मूल्यांकन कर पाना बहुत ही, मतलब घर में जो खाना वाना बनाती है गृहिणी, गृहिणी का मतलब क्या हुआ, जो घर में खाना वाना बनाती है, जो घर का काम करती है, उसको हम लोग नहीं जोड़ पाएंगे, जोड़ना है। अगर इसको हम लोग जोड़ते हैं प्यारे बच्चों सेवा क्षेत्र में, तो ये काफी ज्यादा परेशानी होगी, और इससे इस क्योंकि सभी के घर में गृहिणी होती है, सभी के घर में तो सारा जोड़ना पड़ेगा, ठीक ना, तो इसको नहीं जोड़ना है। अब देखिए मुद्रा गुणक क्या है। मुद्रा गुणक से अभिप्राय उस संख्या से है जिससे यह ज्ञात होता है कि उच्च शक्तिशाली मुद्रा में परिवर्तन होने से मुद्रा की पूर्ति में कितनी गुना परिवर्तन होता है। तो देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे ए-, एक मुद्रा गुणक से क्या ज्ञात होता है, देखिए यहाँ पे एम से आपका क्या हो गया, मुद्रा हो गया, ठीक ना, और एच हो गया आपका उच्च शक्तिशाली मुद्रा, ठीक ना, तो ये आपका मुद्रा गुणक का फॉर्मूला हो गया। देखिए तेईस जून उन्नीस सौ अंठानवे में डॉक्टर वी आई रेड्डी की अध्यक्षता में गठित कार्यदल ने मुद्रा आपूर्ति के संकेतों को M one, M two, M three और एम टू, एम फोर की सिफारिश की थी। तो एम वन क्या है प्यारे बच्चों, जनता के पास जितना भी करेंसी है, जितना भी नोट तथा सिक्के हैं प्यारे बच्चों, प्लस बैंकों में मांग जमाएं चालू है तो बचत खातों में जो भी है, ठीक ना, और प्लस रिजर्व बैंक के पास अन्य जमाएं, जो रिजर्व बैंक के पास जमा है, बैंक के पास जमा है और जनता के पास करेंसी है, उसको क्या कहेंगे, एम वन, ठीक ना। एम टू क्या हो जाएगा, एम वन प्लस जो यहाँ पे है देख रहे हैं, ये हो गया एम वन प्लस डाकघरों की बचत बैंक में जमाएं, ठीक है। उसके बाद एम थ्री देखिए, एम, एम थ्री के बराबर क्या हो जाए, एम वन, जो एम वन वहां पे लिखे प्यारे बच्चों, यहाँ पे जो लिखे हैं जनता के पास, बैंकों के पास, आरबीआई के पास, ठीक है ना, प्लस बैंकों में सावधि जमा खाता, सावधि जमा का मतलब एक अवधि के लिए फिक्स डिपॉजिट कर देते हैं वो, ठीक है। एम थ्री बराबर क्या हो गया, एम फोर बराबर एम थ्री, एम थ्री बराबर क्या हो गया, एम वन प्लस बैंकों में जमा, मतलब बैंकों में, जनता के पास, डाकघरों में, ये सारा जोड़ देंगे प्यारे बच्चों, प्लस डाकघरों की कुल जमाएं, ये आपका क्या हो जाएगा, एम फोर हो जाएगा, ठीक ना।
तो देखिए, मुद्रा की पूर्ति मुद्रा अधिकारियों द्वारा स्वतंत्र रूप से निर्धारित की जाती है। मुद्रा गणक को दो निर्धारक तत्व हैं, व्यावसायिक बैंकों की जमा राशि तथा लोगों के द्वारा रखी जाने वाली मुद्रा की मात्रा, जिसे हम लोग क्या समझ सकते हैं, एम बराबर एम बराबर क्या हो गया, डी प्लस सी। ये समीकरण वन मान लेते हैं प्यारे बच्चों। देखिए यहाँ पे लिख दिए हैं एम बराबर क्या हो गया, मुद्रा की मात्रा, और एच बराबर वहां की थी, क्या था, एच बराबर मुद्रा की शक्ति थी, मुद्रा की शक्तिशाली मुद्रा को एम एच से डिनोट किए थे, ठीक ना। और डी बराबर क्या है, बैंकों में जमा राशि, बैंकों में जमा राशि डी बराबर, और सी बराबर लोगों के पास, अगर यदि हम लोगों के पास जो मुद्रा है उसे सी से दर्शाए हैं, ठीक है ना। इसको समीकरण वन मान लिए। देखिए शक्तिशाली मुद्रा तीन तत्वों पर निर्धारित होती है। पहला क्या है प्यारे बच्चों, लोगों द्वारा नगद मुद्रा की मांग यानी कि सी, और फिर उसके बाद है द्वारा बैंकों द्वारा रिजर्व अनुपात यानी कि आर आर रिजर्व रेशियो, और तीसरा क्या है एवं बैंकों द्वारा अतिरिक्त रिजर्व मांग, अतिरिक्त को ई आर से दर्शाएं तो सूत्र से एच बराबर क्या हो गया प्यारे बच्चों, शक्तिशाली मुद्रा निर्धारित होती है, एच बराबर C plus R R plus E R equal, ये समीकरण दो मान लिए। अब क्या करेंगे, समीकरण एक को समीकरण दो से भागा देंगे। देखिए समीकरण एक को दो से भाग देने पर यहाँ पे एम बटा एच कर दिए, डी प्लस सी, ये आपका समीकरण एक था प्यारे बच्चों ऊपर ला, और नीचे वाला दो है तो समीकरण दो से भाग दे दिए। तो देखिए प्यारे बच्चों अब उसके बाद फिर क्या किए, अंश और हर में, देखिए अंश और हर में क्या किए, अंश और हर में डी डी से भागा दे दिए, तो एम बटा एच डी बटा डी इक्वल टू क्या हो जाएगा एक, और सी बटा डी, सी बटा डी वही सब रहने दिए, खाली डी बटा डी इक्वल टू कट करके क्या हो जाएगा एक हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए एक चीज और हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, यदि हम लोग क्या करेंगे सी बटा डी को दर्शाएंगे सी आर से, और आर आर को आर आर बटा डी, यहाँ पे देख सकते हैं आर आर बटा डी जो आपको वहां पे था प्यारे बच्चों, उसे आर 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 से दर्शाएंगे, ठीक ना। देखिए आर आर बटा डी जो यहाँ पे है उसको आर आर ट्रिपल आर से दर्शाएंगे, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिख दिया। उसके बाद आर ई आर बटा डी को किससे दर्शाएंगे, ई आर आर से प्रतिस्थापित कर दे तो सूत्र इस प्रकार से निम्न प्रकार से बनेगा। क्या बनेगा, एम बराबर ये बनेगा one plus C R plus C R बटा C R plus R R R plus E R, ये आपका हो गया प्यारे बच्चों चौदह नंबर, सॉरी कितना नंबर का था क्वेश्चन, सत्रह नंबर का क्वेश्चन, मुद्रा गुणक की परिभाषा, इसके निर्धारण कैसे होता है ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद देखिए ये थोड़ा कठिनाई था प्यारे बच्चों, उतना अच्छा से समझ में नहीं आएगा, क्योंकि अगर आपने जो जो बच्चे पहले पढ़े होंगे उसको आसानी से समझ में आ गया होगा, ठीक ना, और जो बच्चे नहीं पढ़े होंगे उसको थोड़ा भांज लगेगा। बाज इसलिए लगेगा प्यारे बच्चों क्योंकि थोड़ी कठिनाई भरी परेशानी है, इसको आप दैनिक जीवन से रिलेट नहीं कर सकते, बैंकों से रिलेट है, इस वजह से नहीं समझ सकते, ठीक ना। तो मुद्रा की पूर्ति को मैंने पहले पढ़ाया था, उसमें भी इस तरह का प्रयोग हुआ था, उसे आप लोग देखिए तो शायद इसे कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक ना।
उसके बाद देखिए बैंक दर क्या है, बैंक दर मुद्रा पूर्ति को किस प्रकार से प्रभावित करता है। तो देखिए प्यारे बच्चों, हम लोग क्या करते हैं, कुछ कर्ज भी लेने जाते हैं बैंक तो वो इंटरेस्ट इंटरेस्ट लेता है, ठीक ना, इंटरेस्ट लेता है कि नहीं, सूद लेता है वो लोग। और क्या करता है, बैंक के पास भी पैसा घटता होगा तो वो किसके पास जाता है, हम लोग को घटता है तो हम लोग बैंक के पास जाते हैं, ठीक ना। और बैंकों को घटता है पैसा तो कहाँ पे जाता है, आरबीआई के पास जाता है प्यारे बच्चों। तो फोकट में तो कोई पैसा नहीं देगा, कुछ तो कुछ आपका इंटरेस्ट और ब्याज तो कुछ लेबे करेगा। तो आरबीआई जो बैंकों से ब्याज लेता है उसे क्या कहेंगे, बैंक दर कहा जाता है। वही यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है, बैंक दर वह दर है जिस पर किसी देश की केंद्रीय बैंक अपने सदस्य व्यापारिक बैंकों को सरकारी एवं अन्य अस्वीकृत प्रतिभूतियों पर जमानत पर ऋण प्रदान करता है। प्यारे बच्चों ये आपका हो गया बैंक दर, ठीक ना। मतलब अन्य अस्वीकृत प्रतिभूतियों पर वो क्या करता है, जमानत पर ऋण प्राप्त कर देता है, मतलब ऋण देता है। मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों कि जो आरबीआई रहता है वो भी कुछ ना कुछ प्रतिभूति वहां पे बैंकों से, व्यवसायिक बैंकों से लेता है ऋण के बदले में। और ये जो दर होती है प्यारे बच्चों सूद का, इंटरेस्ट का, उसे बैंक दर कहते हैं। देखिए जब केंद्रीय बैंक बैंक दर को बढ़ा देता है, यहाँ पे देख रहे हैं क्या प्रभाव पड़ेगा, जब बढ़ा देंगे तब हम लोग देखते हैं पहले, तब व्यापारिक बैंक को ऊंची दर पर ऋण मिलता है, मतलब ज्यादा रेट लगने लगता है, ज्यादा इंटरेस्ट लगने लगता है। पहले मान के चलता पांच परसेंट था तो बढ़ा देगा तो क्या कर देगा, छह परसेंट मान के करते तो इससे ज्यादा पैसा लगेगा बैंकों को, जिसके कारण व्यापारिक बैंक भी अपनी ऋण की ब्याज दर बढ़ा देता है। इससे क्या होती है कि हम लोग भी क्या करते हैं, व्यापारिक बैंक से ऋण हम लोग लेते हैं तो क्या करता है बैंक भी, व्यापारिक बैंक भी हम लोग से ज्यादा इंटरेस्ट लेने लगता है, बढ़ा देते हैं, जिसके कारण बाजार में ऋण महंगा हो जाता है और उसकी मांग घट जाती है। यानी कि कोई भी हम लोग मांग का नियम पढ़े थे, किसी भी वस्तु या किसी भी किसी का भी चीज का क्या होगा, मांग अगर बढ़, दाम बढ़ेगा तो क्या होगा, मांग कम हो जाएगा, मांग घट जाएगा। तो यहाँ पे भी वही रूल लागू हो रहा है। परिणाम स्वरूप शाखा का संकुचन होता है, मतलब शाख कम हो जाती है, इसे महंगी मुद्रा नीति कहते हैं। सरकार मुद्रास्फीति को नियंत्रण करने के लिए बैंक दर को बढ़ा देती है। तो क्यों बढ़ाती है प्यारे बच्चों, मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन को नियंत्रित करने के लिए बढ़ा देती है। इसके विपरीत बैंक दर घटने की व्यापारिक व्यापारिक देखिए अब आप क्या देख रहे हैं हम लोग, जब बैंक दर घट जाएगा, मतलब बैंक दर घट जाएगा तो क्या होगा, व्यापारिक बैंकों को सस्ती दर में ऋण मिलेगा। इसके परिणाम स्वरूप व्यापारिक बैंक भी अपनी ऋण को ब्याज दर को सस्ता घटा देगा, यानी कि हम लोगों को भी सस्ता में देगा, जिससे बाजार में ऋण सस्ता होता है और ऋण की मांग बढ़ती है। परिणाम स्वरूप मतलब सस्ता, कुछ भी चीज का सस्ता हो जाएगा, मान के चलते हैं अरे आलू का दाम अभी पांच रुपए किलो हो जाएगा तो तुम लोग सब खरीदने लगेगा, चावल का पांच रुपए, तो जो सस्ता हो जाता है तो उसका मांग बढ़ जाता है। तो यहाँ पे ऋण का जो दर है प्यारे बच्चों, इंटरेस्ट दर क्या हो जाएगा, सस्ता हो जाएगा, तो इसका दाम ज्यादा लोग ऋण खोजने लगेंगे, मांग बढ़ जाएगा। इसी सस्ती मुद्रा नीति कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, सस्ती मुद्रा नीति कहते हैं।
अर्थव्यवस्था में निवेश बढ़ाने के लिए बैंक दर को क्या किया जाता है, घटा दिया जाता है। अब देखिए आपका उन्नीस नंबर का प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए प्यारे बच्चों, यदि किसी अर्थव्यवस्था के लिए उपभोग फलन, उपभोग फलन सी क्या दिया हुआ है प्यारे बच्चों, सी इक्वल टू पचास प्लस जीरो पॉइंट फोर वाई हो तो श्वेता निवेश क्या हो जाती है, सौ करोड़ की वृद्धि से संतुलित आय में होने वाली वृद्धि ज्ञात करना है यहाँ पे। इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों, उत्पादन फलन का यहाँ पे आपका समीकरण दिया हुआ है, श्वेता निवेश में सौ करोड़ का वृद्धि किया जा रहा है तो आय में क्या वृद्धि होगी उसको यहाँ पे y इक्वल टू क्या होगा उसको ज्ञात करना है। तो देखिए प्यारे बच्चों, c इक्वल टू यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक ना, आपका I इक्वल टू यहाँ पे श्वेता निवेश मतलब क्या हो गया, विनियोग, सौ करोड़ दिया हुआ है। और चूंकि इस तरह की कंडीशन में क्या होती है, S मतलब बचत इक्वल टू क्या हो जाता है प्यारे बच्चों, विनियोग या तो निवेश। तो यहाँ पे S इक्वल टू क्या दिया हुआ है, सौ करोड़ दिया हुआ है, ठीक ना। और हम लोग जानते हैं आय बराबर क्या हो जाता है, आय बराबर हो जाता है आपका बचत, बच, सॉरी उपभोग प्लस बचत, उपभोग प्लस बचत होता है आय बराबर। तो देखिए प्यारे बच्चों, वाई का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक ना, वाई का वैल्यू दिया हुआ है, सॉरी सी का वैल्यू दिया हुआ है आपके यहाँ पे, देखिए सी का वैल्यू दिया हुआ है, तो वाई सी के जगह हम लोग क्या पुट कर दिए, यहाँ पे ये वैल्यू को पुट कर दिए, और एस के जगह एस बराबर देखिए सौ करोड़ दिया हुआ है, तो यहाँ पे इसको हम लोगों ने पुट कर दिया, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए जीरो पॉइंट चार वाई है, जीरो पॉइंट चार वाई है, तो इसको हम लोग इधर लेकर के जाएंगे तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, वाई माइनस जीरो पॉइंट चार वाई हो गया और प्लस पचास प्लस एक सौ क्या हो जाएगा, डेढ़ सौ। तो वाई माइनस जीरो पॉइंट चार वाई तो क्या हो जाएगा, एक वाई है उसमें जीरो पॉइंट चार वाई घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट छह वाई इक्वल टू एक सौ पचास। तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो पॉइंट छह भागा में है तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ पचास बटा यहाँ यहाँ पे गुना में जीरो पॉइंट छह, तो यहाँ पे क्या चल जाएगा, भागा में चल जाएगा, तो जीरो पॉइंट छह प्यारे बच्चों, जीरो पॉइंट पॉइंट को हटाएंगे तो एक जीरो और बढ़ेगा, तो छह से कितना बार में कटेगा, दो सौ पचास बार में। तो आय कितना वृद्धि होगी, आय में दो सौ पचास करोड़ का वृद्धि होगी, अर्थात संतुलन आय में दो सौ पचास करोड़ का वृद्धि होगा प्यारे बच्चों। तो समझ में आ गया होगा मुझे, उम्मीद करते हैं। पांच सेट आपका कल, पांचवा सेट आपका कल अपलोड हो जाएगा। उसके बाद हम लोग डेली प्रैक्टिस करेंगे प्यारे बच्चों टर्म वन के सिलेबस को, क्योंकि टर्म वन आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपका लालीपॉप क्वेश्चन रहता है ऑब्जेक्टिव, तो चालीस में पैंतीस तो उठा ही सकते हैं, अगर छोड़ देंगे अभी हम लोग तो भारी खमियाजा भुगतना पड़ सकता है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। इसका पीडीएफ आपको मैं एक से दो दिनों में Telegram ग्रुप में दे दूंगा, तो Telegram ग्रुप को भी आप लोग ज्वाइन करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।